सभी को नमस्कार दोस्तों, आज हम UPSC PRE 2022 को ध्यान में रखते हुए 10 MCQ पर चर्चा करने वाले हैं और इसमें हम ये कोशिश करेंगे कि क्वेश्चन को कैसे हमें अटेम्प्ट लेना चाहिए। मेरा अनुभव आपके निश्चित रूप से काम आएगा, इसलिए वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और कमेंट करके बताना कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, ये 2017 का पेपर है। इससे पहले हमने 18, 19 और 20 के क्वेश्चन देख लिए हैं। पहला क्वेश्चन आप पढ़ो आराम से, क्वेश्चन को अटेम्प्ट लो। English Hindi मीडियम दोनों में यहाँ पे क्वेश्चन है कि भारत की संसद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि गैर सरकारी विधेयक ऐसा विधेयक है जो संसद के ऐसे सदस्य द्वारा प्रस्तुत किया जाता है जो निर्वाचित नहीं है, किंतु भारत के राष्ट्रपति द्वारा नाम निर्दिष्ट यानी मनोनीत सदस्य हैं। तो यहाँ पे इसका नाम देखना आप, गैर सरकारी विधेयक। तो गैर सरकारी विधेयक यानी ये कह रहा है प्राइवेट मेंबर बिल। तो सरकारी विधेयक क्या होता है और गैर सरकारी क्या होता है, नाम से पता लग रहा है कि सरकारी विधेयक ऐसा विधेयक जो सरकार में जो है, जैसे मंत्री है, उनके द्वारा यदि संसद में कोई विधेयक प्रस्तुत किया जाएगा वो सरकारी विधेयक होगा, ठीक है। और जो प्राइवेट मेंबर बिल है, आप इस तरह से समझ सकते हो कि जो सरकार में नहीं है, यानी विपक्ष के सदस्य भी प्रेजेंट कर सकते हैं, मनोनीत सदस्य भी ऐसे हो सकते हैं, ठीक है। तो इसके हिसाब से स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, एकदम सामान्य कॉन्सेप्ट है, इसके हिसाब से कर सकते हो। सेकंड स्टेटमेंट है कि हाल ही में भारत के संसदीय इतिहास में पहली बार गैर सरकारी विधेयक पारित किया गया। तो ऐसा तो होगा नहीं मेरे हिसाब से कि फर्स्ट टाइम इंडियन जो पार्लियामेंट के इतिहास में हम देखें तो ये पास किया गया। यदि आप थोड़ा बहुत ऐसा सोचोगे तो यहाँ पे ऐसे कई विधेयक आपको मिल जाएंगे जो गैर सरकारी सदस्यों के द्वारा प्रस्तुत किए गए थे और उनको पास किया गया था। तो 2017 में ऐसा क्या हुआ था कि पहली बार ऐसा है, तो ये स्टेटमेंट आपको बिल्कुल भी लगेगा नहीं कि ये सही होगा, तो आराम से इसको एलिमिनेट कर सकते हैं। ये क्या है, ये मतलब सामान्य जो आपने चीज़ें पढ़ी है उसके हिसाब से इसको अटेम्प्ट ले सकते हो। तो ये तरीका आपका हो सकता है, आंसर आएगा डी। तो पहले मैं एक बार आंसर चेक कर लेते हैं। देखो यहाँ पे आंसर है डी, ठीक है। ये ऑफिशियल आंसर की इसमें कोई गलती की गुंजाइश भी नहीं है, इसमें चिंता मत करना आप, बिल्कुल ऑफिशियल आंसर की सेम आंसर मैच करते हैं। सेकंड क्वेश्चन पढ़ो आराम से, अटेम्प्ट लो। क्वेश्चन क्या है कि ऋग्वेद ऋग्वेदकालीन आर्यों और सिंधु घाटी के लोगों की संस्कृति के बीच अंतर के बारे में बात करनी है कि कौन सा इनमें से सही है। ये थोड़ा ध्यान से पढ़ना कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, करेक्ट पूछ रहा है या इनकरेक्ट पूछ रहा है, ये ध्यान रखना है। और ऋग्वेदकालीन आर्यों के बारे में और इंडस वैली संस्कृति के लोगों के बारे में थोड़ी सी तुलना करवा रहा है। पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि ऋग्वेदकालीन आर्य कवच और शिरस्त्राण हेलमेट का उपयोग करते थे, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों में इनके उपयोग का कोई साक्ष्य नहीं है। जैसे इसमें लॉजिक कैसे लगेगा, हम ये जानते हैं कि जो आर्य सभ्यता के लोग हैं हमेशा भ्रमणकालीन रहे हैं, जैसे नए नए चारकों की तलाश में, नए क्षेत्रों की तलाश में रहे हैं। तो एक तरह से आप कह सकते हो कि युद्ध करने वाली जाति रही है, तो इनके पास ऐसी संभावना रहती है। जबकि सिंधु घाटी सभ्यता में लोग कैसे थे, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग व्यापारी वर्ग के थे, तो उनमें हमने देखा भी ऐसी चीज़ें मिली नहीं है, तो ये स्टेटमेंट सही लग रहा है।
इसको काटने का कोई लॉजिक नहीं लग रहा। सेकंड स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि ऋग्वेद ऋग्वेदकालीन आर्यों को सोना, चांदी, ताम्र का ज्ञान था, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को केवल ताम्र और लोह का ज्ञान था। जब हम सिंधु घाटी सभ्यता में पढ़ रहे थे व्यापारी चीज़ों को लेकर, तो वहाँ पे हमने चांदी भी देखी थी कहाँ से आ रही थी, तांबा भी देखा था, ठीक है, सोने का भी व्यापार हमने साक्ष्य देखे हैं किसमें, सिंधु घाटी सभ्यता में। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत आएगा। तो क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट लोगे, जहाँ जहाँ दो गलत है उसको एक बार निकाल देते हैं, ठीक है, दो गलत है। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचे हैं जिनमें एक तो बिल्कुल सही आ गया। थर्ड स्टेटमेंट को एक बार पढ़ते हैं कि ऋग्वेदकालीन आर्य ने घोड़े को पालतू बना लिया था। देखो ये इसमें भी लग रहा है कि आर्य कवच और थोड़ा सा ये लगता है कि घोड़े पे बैठ के ऐसा पढ़ा होगा आपने, तो थोड़ा बहुत मैच कर जाएगा आपका नॉलेज है ना, तो आपको हिसाब से मिल जाएगा मामला कि ये बात सही है। जबकि इस बात का कोई साक्ष्य नहीं है कि सिंधु घाटी के लोगों ने इस पशु को जानते थे। ये बात जरूर ध्यान रखना कि हमारे पास ऐसा कोई साक्ष्य नहीं है कि इंडस वैली के लोग किसके बारे में जानकार थे, घोड़े के बारे में, ठीक है। तो ये बात भी बिल्कुल सही है। ये इलेवंथ क्लास की एनसीईआरटी आपने पढ़ी होगी तो उसके अंदर दिया हुआ था कि इस बात के साक्ष्य नहीं, तो ये स्टेटमेंट भी क्या सही स्टेटमेंट है, क्योंकि इसमें हमें ये तो पता है कि आर्य के पास खूब घोड़े थे और वो काफ़ी इनका उपयोग भी करते थे, जबकि सिंधु सभ्यता में ऐसे कोई साक्ष्य हमें मिले नहीं है कि इस पशु को लेकर जानकार होंगे, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, सी। तो थोड़ा सा क्या करना है, धैर्य रखते हुए चीज़ों को थोड़ा एनालिसिस करना और आराम से क्वेश्चन को पढ़ना और स्टेटमेंट पढ़ के आराम से इसका आंसर आप निकाल सकते हो। एक बार आंसर चेक कर लेते हैं। सेकंड में, सेकंड में सी आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन देखना आ, बहुत इजी क्वेश्चन है, लेकिन ऐसे कई बार गलत हो जाते हैं। कह रहा है कि समाज में समानता होने का एक निहितार्थ क्या है। समाज में समानता बात कर रहा है किसकी, इक्वलिटी इन सोसाइटी, समाज में समानता की बात कर रहा है। तो इसमें क्या होगा, समाज में समानता होने का निहितार्थ ये है कि उसमें, ये इंग्लिश वर्ड थोड़ा ध्यान से पढ़ना, one of the implication of equality in society is the absence of. इनमें देखो, इसमें थोड़ा सा ये है, हिंदी वाले में थोड़ा सा <laughs> ये थोड़ा लग नहीं रहा था कि इनमें से किसकी अनुपस्थिति, यहाँ पे लग रहा है ना इज़ द एब्सेंस ऑफ, इनमें से किसकी अनुपस्थिति। वैसे यहाँ पे स्टेटमेंट में दिया है, ठीक है, और यहाँ पे ऊपर ही दे दिया था, कोई बात नहीं, दोनों पे से ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पढ़ते हैं कि समानता कब आ सकती है समाज में, हम थोड़ा ऐसा सोचते हैं। तो यदि विशेषाधिकारों की समाप्ति हो जाए, कि मतलब कुछ लोगों को कुछ विशेष अधिकार मिले हुए हैं, यदि उनकी हम समाप्ति कर दें तो क्या हो सकता है, समानता आ सकती है। आ तो सकती है एक स्टेटमेंट के हिसाब से। आपका माइंड ऐसा बोलेगा हाँ ऐसा हो सकता है, कॉमन सेंस भी ये कहता है ऐसा होता है, ठीक है। अवरोधों का अभाव, यदि हम कुछ अवरोधों को हटा दें तो क्या समानता आ सकती है?
ठीक है, हमारे संविधान ने बहुत सारे अवरोध उठाए, तो यदि हम एकदम हंड्रेड परसेंट समानता की बात करें तो थोड़ा मुश्किल होता है। ठीक है, प्रतिस्पर्धा का अभाव, प्रतिस्पर्धा का अभाव समानता कैसे ला सकता है? तो प्रतिस्पर्धा का अभाव तो समानता ऐसा नहीं ला सकता, क्योंकि प्रतिस्पर्धा तो जरूरी है। यदि पॉजिटिव कंपटीशन की बात करें तो ज़रूरी है, तो उसका अभाव तो नहीं हो सकता। विचारधारा का अभाव भी ऐसा कुछ नहीं है कि कहीं आइडियोलॉजी की बात करें ये वो नहीं होगी तो समानता आ जाएगी, ऐसा कुछ नहीं लग रहा। तो जो बिल्कुल गलत है उनको काट दो, एक बार आइडियोलॉजी को काट दो, कंपटीशन काट दो। अब ए और बी में से आपको चुनाव करना है। थोड़ा सा आप थिंकिंग करोगे तो आपका आंसर किस तरफ जा रहा है, इस तरफ जा रहा है ना, विशेषाधिकारों का अभाव। ये बात सही है कि हम ये मानते हैं कि यदि विशेषाधिकारों की समाप्ति होती है तो समानता बढ़ने की संभावना बढ़ जाती है। ठीक है, तो ये यदि हम ऐसा सोच रहे हैं कॉमन सेंस के हिसाब से तो हमारा आंसर किसकी तरफ जा रहा है, ए की तरफ जा रहा है। यहाँ पे अवरोधों का अभाव थोड़ा सा नहीं लग रहा है, अवरोधों का अभाव से हम थोड़ा सोच नहीं पा रहे हैं कि इससे समानता कैसे आएगी, लेकिन विशेष अधिकारों के मामले में ऐसा बनता है। तो आप ऐसे ही थिंकिंग करनी है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जैसे मैं जब क्वेश्चन एग्जाम में करता हूँ तो यही तरीका अपनाता हूँ, और ये तरीका जो न्यू स्टूडेंट समझ आएगा या जि, जिनको एक दो बार असफलता हाथ लगी Prelims एग्जाम में तो उनको बहुत फायदा होगा यहाँ से। तो इसी तरीके से आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट लेने की कोशिश करनी है, चाहे आप टेस्ट सीरीज में भी ऐसी लॉजिक लगाने की कोशिश करो, वहाँ पर आपका मामला बनेगा। एक बार आंसर चेक कर लेते हैं, पाँचवें में आंसर है ए। ठीक है, और ऐसा एक क्वेश्चन आता है हर साल, जो अभी हम क्वेश्चन देख रहे थे हर साल एक दो क्वेश्चन ऐसे देखने को मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखना आप, ये उसी टाइप का क्वेश्चन है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है, which one of the following statement is correct, कौन सा इसमें करेक्ट है। तो पढ़ते हैं इसको, स्टेटमेंट को एक एक हिसाब से चलते हैं आगे कि अधिकार नागरिकों के विरुद्ध राज्य के दावे हैं। अधिकार नागरिकों के विरुद्ध राज्य के दावे, आपने ये देखा होगा मूल अधिकार क्या है। मूल अधिकार गारंटी है, संविधान के माध्यम से अपने नागरिकों को कुछ अधिकार दिए गए हैं, और ये एक तरह से आप कह सकते हो जो संविधान ने इस बात की गारंटी दी है कि राज्य या सरकार जो भी है मूल अधिकार छीन नहीं सकती। ठीक है, मूल अधिकारों को एक तरह से आप जानते हो मूल ढांचे में भी शामिल किया गया, छीन नहीं सकती। कुछ विशेष परिस्थितियां उसमें कम हो सकते हैं लेकिन छीन नहीं सकती। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं राज्य के विरुद्ध है, मतलब राज्य के विरुद्ध नागरिकों के दावे हैं। तो ये स्टेटमेंट क्या उल्टा है, ये कह रहा है कि अधिकार नागरिकों के विरुद्ध राज्य के दावे, तो स्टेटमेंट उल्टा है। आगे कह रहा है कि अधिकार वे विशेष अधिकार है जो किसी राज्य के संविधान में समाविष्ट हैं, तो हो तो सकता है। एक बार आगे बढ़ते हैं, एलिमिनेशन से जाना है आपको। अधिकार राज्य के विरुद्ध, अधिकार राज्य के विरुद्ध नागरिकों के दावे, तो ये लग रहा है मामला। ये तो हमारी आज सबसे आसान सवाल है, लक्ष्मीकांत से डायरेक्ट है, तो उसके हिसाब से हमारे नॉलेज के हिसाब से सी सही लग रहा है। आगे पढ़ लेते हैं एक बार। अधिकार अधिकांश लोगों के विरुद्ध, ये तो कुछ नहीं होगा। देखो यहाँ पे ए और डी तो देखते काट देना है। ठीक है, अब बचा मामला बी और सी का, तो सी तो हम बात कर रहे थे अभी, ये लिख रहे थे तो उसमें लग रहा था हमारा इस पे आ रहा है। एक बार बी को दोबारा दोबारा देख लेते हैं, जल्दबाजी नहीं करनी है, नहीं तो कई बार ईजी क्वेश्चन भी गलत हो जाते हैं। अधिकार वे विशेष अधिकार है जो किसी राज्य के, अच्छा अधिकार तो वैसे विशेष अधिकार तो नहीं है, सबको आप जानते हो कानून के समक्ष समानता, सभी लोगों को अधिकार मिले, विशेष अधिकार तो नहीं है, ऐसा आपने देखा तो आंसर निकल के आया सी। ठीक है, एट्थ में एक बार चेक कर लेते हैं, एट्थ में सी।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन को आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना, और ये थोड़ा करंट अफेयर का था, लेकिन ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो मैं जानबूझ को इस क्वेश्चन को शामिल कर रहा हूँ कि ताकि आप थोड़ा चीज़ों को सीख पाओ। यहाँ पे देखना, स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन 2017 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। ये क्वेश्चन आज हमें पढ़ना हो तो इसको कैसे हम इसी स्टेटमेंट के हिसाब से निकालेंगे। ये बात कर रहा है स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन क्या है, किसी अभी आपको पता नहीं होगा, आपने पढ़ा नहीं होगा तो बिल्कुल आइडिया नहीं लगेगा, लेकिन हम क्वेश्चन को अटेम्प्ट लेंगे, कोशिश तो करें कम से कम। पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है, ये हमारे देश के प्रत्येक शहर को एक दशक में स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित करने के लिए केंद्र द्वारा प्रायोजित एक स्कीम है। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जो कह रहा है कि every city of our country into smart city. आप ये सोचो, ऐसा पॉसिबल है क्या? हमारे पास इतने संसाधन, तकनीकी, मानव संसाधन है कि हम हमारे प्रत्येक शहर को 10 साल के अंदर क्या कर दें, स्मार्ट सिटी बना पाएँ। आप खुद सोचो ना ऐसी चीज़ों को, बिल्कुल हमारा लॉजिक यही कहेगा व्यवहारिक नहीं है, तो स्टेटमेंट काटो। आगे, ये हमारे देश की अनेक समस्याओं का समाधान करने के लिए नई डिजिटल प्रौद्योगिकी नव प्रवर्तनों के अभिज्ञान की एक पहल है। ऐसा हो सकता है, इसको काटने का हमारे पास कोई लॉजिक नहीं है। उसका लॉजिक था कि ऐसा नहीं है, संभव ही नहीं है ऐसा, ठीक है। और उसके हिसाब से केवल हमारा एक ऑप्शन कटा अभी, तो आगे बहुत सारे ऑप्शन बाकी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा स्टेटमेंट देखते हैं। यह है कार्यक्रम है जिसका लक्ष्य एक दशक में हमारे देश में सभी वित्तीय लेन देनों को पूरी तरह डिजिटल करना है। ये वही बात है, प्रैक्टिकल नहीं है, ये सेम चीज़ बात है, ये भी प्रैक्टिकल नहीं है, ये प्रैक्टिकल नहीं है। आंसर क्या बचा देखो, ये नहीं पता था, ऐसे क्वेश्चन आएंगे आपके सामने जो आपको नहीं पता, नहीं पढ़ा आपने, लेकिन एक बार स्टेटमेंट जरूर देखना, आपका स्टेटमेंट खुद आंसर बोलता है। थोड़ी सी प्रैक्टिकल अप्रोच अपनाओगे, कॉमन सेंस लगाओगे, आंसर निकल के आएगा। देख लेते हैं एक बार, ठीक है। टेंथ में आंसर क्या है, बी आंसर है, ठीक है। टेंथ में देखो ये तरीका है, ये तरीका आपको अपनाना है। और मैं ये चाहता हूँ कि आप अपना क्वेश्चन अटेम्प्ट लेना सीखो, घबराओ मत, डरो मत। डर के आगे वो कहते हैं ना जीत है, वही इसी कंडीशन में आती है कि डरना नहीं यार, देखना है इसमें। आप कोशिश तो करो, एटलीस्ट कोशिश करके आपको थोड़ा सा ऐसे लगा के क्वेश्चन अटेम्प्ट लेने। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देखना। मौद्रिक नीति समिति, हालांकि बहुत सिंपल है क्योंकि आप इकोनॉमी इतनी तो आपसे वो कहते हैं ना कि इतनी तो आपसे उम्मीद रहती है कि आप ये चीज़ें तो पढ़ के जाओ, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन अटेम्प्ट लेने बहुत ज़रूरी है, ऐसे क्वेश्चन नहीं करेंगे तो हम आराम से क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे फिर कट ऑफ को। तो मौद्रिक नीति समिति, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में बात करें कि संबंध में निम्न खतरों पे कौन सा सही है, ठीक है। ये तो आप आसानी से कर लोगे मुझे लगता है। यह आरबीआई की मानक बेंचमार्क दरों, ब्याज दरों का निर्धारण करती है, तो ये तो बात सही है कि मॉनेटरी पॉलिसी आरबीआई की तो करती है, ठीक है। एक बार इसको सही टिक लगा सकते हैं, बाकी आगे बढ़ते हैं। जैसे इसमें दो स्टेटमेंट कट के तो हमारे पास एक और दो है। आगे देखते हैं, ये एक बारह सदस्यीय निकाय है जिसमें आरबीआई का गवर्नर गवर्नर शामिल है, तब प्रत्येक वर्ष इसका पुनर्गठन किया जाता है।
अब बहुत सारे एस्पिरेंट को ये पता नहीं होगा इसमें कितने सदस्य हैं, ठीक है, एक बार छोड़ लो, आगे बढ़ते हैं। ये ये केंद्रीय वित्त मंत्री की अध्यक्षता में कार्य करती है, ठीक है। यहाँ पे हम बात करें आरबीआई की, ठीक है, यहाँ पे आ गया ये स्टेटमेंट। तो आरबीआई का मामला बन रहा है तो केंद्रीय वित्त मंत्री वहाँ नहीं आ सकता, तो तीन तो वैसे भी जाएगा, तीन वैसे भी चला गया था, अपने स्टेटमेंट के हिसाब से भी चला गया तीन। यदि आप एक को एक, एक स्टेटमेंट को छोड़ लेते तो भी तीन के हिसाब से दो स्टेटमेंट तो कट गए। और मैं आपको पहले से बता के चल रहा हूँ कि जहाँ जहाँ आपके पास फिफ्टी फिफ्टी मामला बन रहा है ना, मैं तो वहाँ पे ये से भी रखता हूँ कि जहाँ मुझे सेवेंटी फाइव प्रतिशत अनुपात ये भी मिल जाए ना कि मुझे एक स्टेटमेंट एलिमिनेट करने का मौका मिला तो भी मैं अटैम्प्ट लूँगा। मैं मैं ऐसे लेके चलता हूँ कि मैं एक स्टेटमेंट भी एलिमिनेट कर पाऊँ तो मैं उस क्वेश्चन को अटैम्प्ट लेके चलूँगा, ठीक है। आप ऐसे डिसाइड कर सकते हो। तो जैसे ये क्वेश्चन हमने काटा भी है ना कि मॉनेटरी पॉलिसी तो हमने जाना है कि यार आरबीआई के अंडर में, आरबीआई का गवर्नर उसके देखता करता है, तो केंद्रीय वित्त मंत्री तो उसमें नहीं हो सकता। तो तीन काटे तो मेरे पास दो स्टेटमेंट है, तो एक अपने आप सही हो गया। अब मुझे दूसरे पर जाना है, दूसरा सही है गलत है, इस पर जाना है कि ये एक बारह सदस्य सदस्य निकाय है जिसमें आरबीआई का गवर्नर शामिल है और प्रत्येक वर्ष इसका पुनर्गठन किया जाता है। तो अब ये मतलब फैक्चुअल है, तो छः इसमें सदस्य होते हैं, तो ये इतना नॉलेज तो मैं पहले कहा था आपको इतना पता होना चाहिए, तो ये चीज़ें आप कर सकते हो। तो दूसरा वाला भी स्टेटमेंट गया, तो ए आंसर इसमें सही आएगा। ये इसलिए बता रहा हूँ कि जहाँ फिफ्टी फिफ्टी बचे अटेम्प्ट लेना है, छोड़ना नहीं है, और जो भी लॉजिक लगा सकते हो लगाना है आपको, ठीक है। तो इसमें ये तो पता चल ही गया होगा आपको, कहीं ना कहीं पढ़ा होना चाहिए, ठीक है, थोड़ा बहुत जानकारी तो होनी चाहिए, तभी हमारी कॉमन सेंस की चीज़ें लग पाएगी। बिना पढ़ाई के कॉमन सेंस कैसे लगेगा। आगे इसका एक बार आंसर चेक कर लेते हैं ग्यारहवें में, ये आंसर ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं एक बार। ये क्वेश्चन भी देखना आप, ऐसे क्वेश्चन छोड़ने वाले नहीं होते, इनमें खुद में हिंट होता है कि मणिपुरी संकीर्तन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करने। ये कह रहा है कि ये गीत और नृत्य का प्रदर्शन है, ठीक है भाई, हो सकता है। आगे कह रहा है कि केवल करताल ही वह एकमात्र वाद्य यंत्र जो इसमें प्रदर्शन में प्रयुक्त किया जाता है। तो यहाँ पे जैसे आपने थोड़ा बहुत भी देखा होगा कभी, जैसे इसमें तो काफ़ी चर्चा में भी रहता है, मणिपुरी जो नृत्य है काफ़ी चर्चा में रहता है। तो उसके अंदर वो क्या करते हैं, ढोल वगैरह लेके घूमते हैं, है ना, जिसको पुंग चोलम ऐसा कुछ बोलते हैं। तो उसके हिसाब से आप इसको एलिमिनेट कर सकते हो। और यहाँ मौका था आपके पास, थोड़ा सा ये भी मौका था कि यार एक तो क्या होगा, कोई भी नृत्य संगीत जो भी होता है उसमें वाद्य यंत्र दो तीन तो हो सकते हैं, एक तो नहीं हो सकता, एकमात्र तो नहीं हो सकता, ठीक है। तो इसके हिसाब से इसको दो को निकाल दो, दो को निकालते ही आपका आंसर काफ़ी हद तक निकल के आ जाएगा, ठीक है। पहला वाला हमारा सही था, तीसरे वाले की एक बार बात कर लेते हैं। ये भगवान कृष्ण के जीवन और लीलाओं को वर्णित करने के लिए प्रदर्शित किया जाता था। तो ये तो सही बात है कि अधिकांश नृत्य में ये देखने को मिलता ही है, जहाँ पर कृष्ण लीलाओं के बारे में उनके दृश्य या उनकी जो कहानियाँ हैं वो शामिल किए जाते हैं, ठीक है। और वैसे ये सही है कि मणिपुर, ये आप शास्त्रीय नृत्य वगैरह ये तो देख के जाना, ये छोड़ नहीं सकती, ये हमारे सिलेबस के कोर एरिया में ऐसे क्वेश्चन आप गलत करोगे तो प्री केस निकलेगा, ठीक है। तो ये तीसरा वाला सही, तो स्टेटमेंट क्या हो गया बी। और वैसे भी ये फिफ्टी फिफ्टी वाले में था कि अटेम्प्ट तो लेना पड़ता आपको, या तो डी करते या बी करते, तो थोड़ा सा रिस्क लेके आंसर करने की कोशिश करना, ठीक है। बारह में एक बार देख लेते हैं, बारह में बी सही है, ठीक है। और ये क्वेश्चन एक्चुअल में क्या मैं खुद अभी प्रैक्टिस करता हूँ ना, तो मैं अटेम्प्ट लेता हूँ और जो मैं सीखता हूँ वो वीडियो में फिर आपके साथ अनुभव साझा करता हूँ। अब इसमें आपको पसंद आए नहीं पसंद आए तो इससे मुझे कोई आपत्ति नहीं है, ये आपका अपना ओपिनियन हो सकता है। मैं जो अभी प्रैक्टिस कर रहा हूँ तो मैं बार बार ये तो बोलता हूँ ना कि मैं टेस्ट थ्री से ज़्यादा वरीयता किसको दूंगा, ये पुराने वाले पेपर को दूंगा। और जैसे आपको पता है कि मैंने कितने अटैम्प्ट दिए हैं, चार बार प्री पास किया, तो मैंने कितनी बार ये क्वेश्चन निकाले हैं, उसके बावजूद मैं इन्हीं को महत्व क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि यार यही है, यही रास्ता है। UPSC के ओल्ड पेपर ही हमें पार लंका पार लगवाएंगे, ठीक है। ऐसा कहते हैं ना कि सक्सेस होना है तो ये चीज़ें करनी पड़ेगी। और आगे बढ़ते हैं एक बार, ठीक है। ये क्वेश्चन आप देखना कि प्रदूषण की समस्याओं का समाधान करने के संदर्भ में जैवोपचारण बायो रिमेडिएशन तकनीक में कौन सा लाभ है, इसका लाभ कौन सा है, ठीक है। ये तो आपने सूक्ष्म जीवों वाले चैप्टर में पढ़ा होगा, ये भी हमारे कोर सेक्टर से एकदम, जहाँ से हम पढ़ के जाते हैं वहीं से क्वेश्चन आया है कि ये प्रकृति में गठित होने वाली जैव निम्नीकरण प्रक्रिया का ही संवर्धन कर प्रदूषण को सोच करने की एक तकनीक है। तो ये बिल्कुल ठीक है, क्योंकि आपने देखा होगा बैक्टीरिया कैसे पानी इनको साफ करते हैं, प्रदूषण को साफ कर, मिटाते हैं, ठीक है। आगे कह रहा है कि कैडमियम और लेड जैसी भारी धातुओं से युक्त किसी भी संदूषक को सूक्ष्म जीवों के प्रयोग से उसका जैव उपचार किया जा सकता है सहज तरीके से, और उसे पूरी तरह उपचारित किया जा सकता है। यहाँ पे मामला फंस गया। हमने देखा कि सूक्ष्म जीव क्या करते हैं, ये जो ऐसे कार्बनिक पदार्थ होते हैं या जैसे सड़े गले पदार्थ होते हैं उनको तो आसानी से मिटा सकते हैं, लेकिन जहाँ पे धातु की बात आती है तो उनके सामने फिर दिक्कत आती है। तो ऐसी मतलब ये तकनीकी यहाँ पे फेल हो जाएगी, ठीक है। दो स्टेटमेंट कट गया, तो एक बार देख लेते हैं आंसर कहाँ जा रहा है। एक अपने आप सही है, एक तो देखो यदि ये आपको ये भी नहीं पता होता कि ऐसा करता है तो भी आप दो के हिसाब से कम से कम दो स्टेटमेंट आपके पास बचे हैं, ठीक है। अब आपकी रेंज में आप गलत करोगे सही करोगे वो आपकी मर्जी है। फिर बहुत सारे एस्पिरेंट कहते हैं कि सर जहाँ फिफ्टी फिफ्टी आता है तो हमारे तो गलत ही होते हैं, तो ऐसा नहीं है, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना ही पड़ेगा आपको, है ना। तभी या तो थोड़ा रिवीजन में कमी है या कॉमन सेंस लगा नहीं पा रहे हो, वहाँ पे समस्या है। तो एक बार देख लेते हैं, तीन चेक कर लेते हैं कि जैवोपचारण के लिए विशेषतः विकल्पित सूक्ष्म जीवों को सर्जित करने के लिए अनुवांशिक इंजीनियरिंग यानी जेनेटिक इंजीनियरिंग का उपयोग किया जा सकता है। तो आजकल तो ऐसा होता है कि किया जा सकता है, तकनीक है तो इसका उपयोग किया जा सकता है। तो सी आंसर निकल के आया, एक बार चेक कर लेते हैं। फोर्टीन में आंसर ठीक है, सी। आगे बढ़ते हैं।
ये देखना, ये आसान क्वेश्चन था, लेकिन बहुत सारे एस्पिरेंट इसको भी गलत कर देते हैं कि स्थानीय स्वशासन की सर्वोत्तम व्याख्या यह की जा सकती है कि यह एक प्रयोग है। क्वेश्चन देखना, local self government can be best explained as an exercise in, मतलब किसका प्रयोग कर सकते हैं हम इसमें। तो संघवाद का मतलब क्या आपने देखा ना, केंद्र और राज्य संघवाद का, क्या ये संघवाद का है? आगे कह रहा है लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन। थर्ड स्टेटमेंट कह रहा है प्रशासकीय प्रत्यायोजन। प्रशासकीय प्रत्यायोजन देखा होगा ना आपने, ये ये क्या होता है कि अधिकार मतलब क्या करते हैं, दे दिए जाते हैं। तो प्रशासकीय प्रत्यायोजन का तो इसमें कोई मतलब नहीं है कि मतलब कुछ अधिकार क्या स्थानीय स्वशासन को दिए गए, प्रशासनिक अधिकार दिए गए, तो ये तो नहीं लग रहा है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र तो नहीं है हमारे देश में, तो ऐसा तो नहीं है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र का तो मामला अलग बनता है, जहाँ पे डायरेक्ट चुनते हैं लोगों को ना, हाथ खड़ा करके कि जिसे चुन रहे, तो ये तो ऐसा एग्जाम्पल तो हमारे देश में नहीं है। दो तो कट गए। अब संघवाद का भी नहीं बनेगा, क्योंकि संघवाद में क्या होता है, फेडरलिज्म सिस्टम आप जानते हो, केंद्र राज्य सरकारों का मामला बनता है। तो ऐसे भी वैसे सीधा आंसर था, यदि आप थोड़ा बहुत भी समझ रखते हो विचारधाराओं की या सामान्य टॉपिक की, तो लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का क्या मतलब हुआ? लोकतंत्र का विकेंद्रीकरण कर दिया हमने, यानी आम जनता के हाथ में पावर दे दिया, जो रूट लेवल पर हम ग्रामीण लेवल पर बात करें तो ये सही बात है, बी आंसर निकल के आएगा। ऐसे क्वेश्चन छोड़ने वाले नहीं होते हैं, बहुत आसान होते हैं। ठीक है, आंसर सोलह में बी आंसर है। ठीक है, तो आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। शैवाल आधारित जैव ईंधनों का उत्पादन संभव है, लेकिन इस उद्योग के संवर्धन में विकासशील देशों की क्या संभावित सीमाएं? जब ये बात करें कि विकासशील देशों की क्या सीमाएं इन जैव ईंधन को विकास करने में, उत्पादन करने में, तो सीधी सी बात है, यहाँ पे मामला तकनीकी और पैसों का मामला है कि विकासशील देशों की यही सीमाएं हो सकती है, और तो क्या हो सकती है। तो पहला स्टेटमेंट देखो, कह रहा है कि शैवाल आधारित जैव ईंधनों का उत्पादन केवल समुद्रों में ही संभव है, महाद्वीपों पर नहीं। तो ऐसी बात थोड़ी है कि सभी विकासशील देश महाद्वीपों में है या समुद्रों में नहीं है। ठीक है, ये तो स्टेटमेंट बिल्कुल गलत होगा। गलत होगा तो जहाँ जहाँ एक है एटलीस्ट तो वो तो निकाल दो। देखो बहुत सामान्य कॉन्सेप्ट है एकदम, इसमें तो कोई पढ़ने की भी आवश्यकता नहीं है, इसमें तो कोई मतलब ये नहीं कि आपको फैक्ट पढ़ना होना चाहिए। ठीक है, तीन भी अपने आप सही हो गया इसके हिसाब से, पढ़ना ही नहीं है, तीन सही हो गया। तो दूसरा वाला देख लेते हैं, आंसर निकाल के आ जाओ। शैवाल आधारित जैव ईंधन उत्पादन को स्थापित करने और इंजीनियरिंग करने हेतु निर्माण को पूरा करने, करने हेतु क्या है, उच्च स्तरीय विशेषज्ञता प्रौद्योगिकी की जरूरत होती है। यही तो बात है, विकासशील और विकसित में अंतर क्या है, पैसों का, तकनीकी का, यही तो अंतर है। ठीक है, तो अपने आप निकल के आ गया आपका, दो भी सही है, तो दो इसमें ही है, बी में। देखो कितना आसान है ये क्वेश्चन, तो ऐसा था कि भाई बिना पढ़े कर सकते हो आप, तो ये तरीका आपके पास होना चाहिए। हम इससे अच्छा छोड़ते, इससे बजाय हमने अटेम्प्ट लिया और आंसर सही निकाला है। देख लेते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं बाईस में, ठीक है, बाईस में बी आंसर बिल्कुल ठीक है। तो यही तरीका है, ऐसे ही करना है। तो मिलते हैं एक और वीडियो में। यार वीडियो को लाइक शेयर करते रहना, कमेंट करके बताओ कितने सही हुए आपके। धन्यवाद।